डियर स्टूडेंट्स आज मैं टेंथ क्लास के इतिहास विषय का जो पहला चैप्टर है यूरोप में राष्ट्रवाद। आ, इसके कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्नों पर हम विचार करेंगे और आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के उत्तर की जानकारी हम देंगे आपको। तो इसके लिए हमने जो आपके लिए क्वेश्चन का चुनाव किया है जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए आ, उसको मैं आपके सामने रख रहा हूँ। पहला क्वेश्चन हमारा फ्रांस की क्रांति कब हुई? तो जैसा कि पहले भी हम आपको पहले की वीडियो में बताए हैं आ, ये घटना हुई थी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। आप इसको आ, देख लेंगे हमने इसको लॉक कर दिया है। और अब अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपका सामाजिक उपबंध ये पुस्तक है नाम अंग्रेजी में इसको बोलेंगे सोशल कॉन्ट्रैक्ट। इस पुस्तक का लेखक कौन था? तो एक बहुत ही महान दार्शनिक कहिए वहाँ का फिलोसफर, और उसका नाम था रूसो। ये रूसो जो है ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक लिखा था। और इस तरह से अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं, यंग इटली सोसाइटी, इसकी स्थापना किसने की थी? तो आ, इसकी स्थापना जो है मेजनी ने किया था। इसका पूरा नाम था जिसेपी मेसिनी भी नाम इसका है, यहाँ पर मेजनी है, मेजनी भी इसका इसको कहा जाता था। तो यही जो है यंग इटली सोसाइटी की स्थापना की थी, गुप्त संगठन था। तो इस तरह से आप इसको याद कर लेंगे, हमने इसको लॉक कर दिया है। और फिर अगला क्वेश्चन है, इटली का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो इसके लिए हम आंसर बी हम इसका दे रहे हैं, यानी अठारह सौ इकसठ में। कहीं कहीं आपको सत्तर भी लिखा हुआ मिल सकता है, लेकिन उससे कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। अठारह सौ इकसठ में ही जो है इटली का एकीकरण हुआ था और उसी समय विक्टर इमैनुअल द्वितीय को जो है एकीकृत इटली का शासक बना दिया गया था। अब हम इस चैप्टर का पांचवा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेते हैं, शुल्क संघ जलवराइन की स्थापना किसके पहल पर की गई? तो आप यहाँ चार आंसर देख रहे हैं, तो इसका आंसर होगा प्रसा। यही प्रसा जो है सो ये जो एक तरीका का टैक्स था जलवराइन, उसके स्थापना के लिए शुरुआत किया था। अगला क्वेश्चन जो सिक्स नंबर है, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति के समय किसका शासन था? तो जैसा कि यहाँ पर चार नाम दिया हुआ है, ए में है लुई चौदहवां, बी में है लुई पंद्रहवां और सी में है लुई सोलहवां। अब आपको उत्तर मिल गया, यही है लुई सोलहवां। इसी के समय में जो है सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। तो आप इसको याद कर लेंगे, हम लोग करते जा रहे हैं आपका आंसर।
फिर सातवां नंबर क्वेश्चन है, द स्पिरिट ऑफ लॉ, ये भी किताब का नाम है, ये किसने लिखा था? तो ये भी एक बहुत महान दार्शनिक का लिखा हुआ किताब था। और जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं चार नाम है, तो हम इसके लिए बी को लॉक करेंगे, यानी मॉन्टेस्क्यू। मॉन्टेस्क्यू जो है फ्रांस का एक बहुत ही महान दार्शनिक हुआ था और उसने इस किताब को लिखा। तो इस तरह से हम जो लॉक कर रहे हैं जिस क्वेश्चन के आंसर को, उस आंसर को आप याद करते चलेंगे। और फिर हम अगला क्वेश्चन लेते हैं इसका, यह किसका कथन है जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप ध्यान देंगे। यहाँ पर हम लॉक कर रहे हैं, यह है ड्यूक मेटरनिक, ये जो है ऑस्ट्रिया का चांसलर था और यही मेटरनिक जो है सो बात को कहता था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर, यार कहने का मतलब कि फ्रांस में अगर कोई घटना घटी तो पूरा यूरोप प्रभावित हो जाता था, इसलिए वो ऐसा बोलता था। फिर है नवा क्वेश्चन, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? बहुत आसान क्वेश्चन है, आप यहाँ उत्तर पर ध्यान देंगे, हम लॉक कर रहे हैं इसको। जर्मनी का एकीकरण जो है 1871 में पूरा हुआ था और पूरा करने वाला कौन था आपको पता होगा, बिस्मार्क। अब हम आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है फ्रेडरिक सार्यू कौन था? फ्रेडरिक सार्यू, चार उत्तर है आपके सामने, एक चित्रकार के रूप में है, एक दार्शनिक के रूप में है, एक ऑस्ट्रिया का इतिहासकार है, एक ब्रिटेन का, लेकिन हमारा जो सही उत्तर है वो है ए। हम इसको लॉक करेंगे और आप इसको याद करेंगे। फ्रांसीसी चित्रकार था ये, तो फ्रेडरिक सार्यू कौन था? फ्रांसीसी चित्रकार था, यानी फ्रांस का रहने वाला था। अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं आपका। हाँ, फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है? यानी फ्रांस में जब क्रांति हुई थी उसका नेतृत्व करने में सबसे आगे कौन था, यानी सबसे ज्यादा भूमिका किसकी थी? तो हम आते हैं, चार नाम यहाँ पर हमको दिखाई पड़ रहा है, तो इसमें जो है आ, जो सही नाम है वो है बी नंबर, यानी रूसो। हम लोग करते हैं इसको और आप याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन बारह नंबर, बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर कब बना? बिस्मार्क का नाम पहले भी आप सुने होंगे, और जर्मनी का चांसलर ये बना था जब जर्मनी का एकीकरण यानी अठारह सौ इकहत्तर में बना था ये। आप याद करते चलेंगे इसको, हम लोग कर दे रहे हैं आपको। अब आगे देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, पहले तुम मनुष्य हो, उसके बाद आप आ, उसके बाद किसी देश के नागरिक या अन्य, यह कथन किसका है? अब यहाँ पर चार नाम है, मेत्सिनी है, वाल्टेयर है, रूसो है, तो इसका उत्तर होगा सी यानी रूसो।
अगला क्वेश्चन चौदह नंबर आप देखेंगे, विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की? चार नाम है, चार ऑप्शन है आपके सामने, रूसो है, वाल्टेयर है, और ये गलत नाम है, और नागेंद्र नाथ बसु। तो इसका उत्तर होगा नागेंद्र नाथ बसु। तो ठीक है, इसको भी हम लॉक किए। और अब हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन लेते हैं आपका। आ, ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसकी सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता है, यानी निरंकुश, यानी जो मनमाना शासन करे, किसी के दबाव में नहीं या किसी के सहयोग से नहीं, वह है निरंकुशवाद। इसको क्या कहेंगे? निरंकुशवाद। तो इस तरह की सरकार जो मनमाने ढंग से करता है शासन, यानी कोई अंकुश नहीं, कोई उसके ऊपर किसी का कोई दबाव नहीं, आ, उसको हम बोलेंगे निरंकुशवाद। सोलह नंबर क्वेश्चन है, मतदान के अधिकार को क्या कहा जाता है? तो आसान सा जवाब है, चार ऑप्शन है आपके पास। तो मताधिकार हम इसको बोलेंगे, क्या कि मत अधिकार, मताधिकार, तो मताधिकार इसका उत्तर होगा। अब है सत्रह नंबर क्वेश्चन, बास्तिल किले का पतन कब हुआ? बास्तिल किले का नाम अगर नहीं सुनेंगे तो जान लीजिए, ये पेरिस में था और वहाँ का जो लुई सोलहवां शासक था, आ, उसका कैद खाना यानी जेल था, प्रिजन, वो बास्तिल के किले को जो है जेल बना दिया था और उसी में जो है सो अपराधियों को या किसी को भी जो सजा भुगतने वाले रहते थे उनको उसी में बंद करता था। तो सबसे पहले जब वहाँ क्रांति वहाँ हुई सत्रह सौ नवासी में, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को, तो लोग सबसे पहले इसी के ऊपर आक्रमण करके और इसी को जो है सो बिल्कुल नेस्त नाबूद कर दिए थे। तो ये घटना आप समझ गए हो कब की होगी, यानी सत्रह सौ नवासी। क्रांति की शुरुआत ही यहीं से हुआ था, बास्तिल के किला से। तो इसको भी आप याद कर लेंगे और हमने लॉक कर दिया। इस बार आगे चलते हैं। अठारह सौ पंद्रह में आयोजित वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की थी? आ, पहले वीडियो में हम आपको बतलाए थे, शायद अगर आप देखे होंगे तो याद होगा आपको। वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है और नेपोलियन को हारने के बाद यूरोपीय देशों ने एक मीटिंग की थी वियना में और उसका जो अध्यक्ष था उस मीटिंग का, उसका नाम था ड्यूक मेटरनिक। तो मेजबानी का मतलब वही हुआ जो वहाँ की अध्यक्षता किया था। तो मेटरनिक चूंकि ऑस्ट्रिया का चांसलर था, इसलिए इस मीटिंग का जो है मेजबानी वही किया था। तो इसको हम लॉक करते हैं मेटरनिक को, और आप इसको याद कर लीजिएगा। ड्यूक मेटरनिक नाम था इसका पूरा नाम। अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं, लिब्रे क्या था? उन्नीसवां नंबर, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, लिब्रे क्या था? तो लिब्रे जो है, सो यहाँ चार ऑप्शन है, हमको एक ऑप्शन चुनना है और इसका ऑप्शन पहला होगा, यानी फ्रांसीसी मुद्रा, मुद्रा का नाम था, यानी लुई सोलहवां का जब शासन था तो फ्रांस में मुद्रा को लिब्रे कहा जाता था।
फिर 20 नंबर क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्र, तीन बात यहाँ पर है, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व। अब सोचिए इसी से एक क्रांति की देन है, कह रहा है कि किसने किस क्रांति का देन है, तो आप जानबे करते हैं कि ये तीनों चीज के लिए सबसे पहला जो अब प्रयास हुआ वो फ्रांस में हुआ था, यानी फ्रांसीसी क्रांति। ये फ्रांसीसी क्रांति का देन है। हम इसको लॉक किए, आप उसको याद करेंगे, क्योंकि यह टेन के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको पूरे लाइफ में जो भी कंपटीशन वगैरह देंगे, आप जो भी प्रतियोगिता परीक्षा देंगे, कहीं भी इस तरह का जो है आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए आप इसको याद करते चलेंगे। फिर अगला क्वेश्चन के लिए हम बढ़ते हैं। हाँ, क्या है देखिए, इक्कीस नंबर क्वेश्चन, मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु वह सर्वत्र बंधनों में बंधा हुआ है। यह कथन किस दार्शनिक ने कहा? चार दार्शनिक का नाम है दिद्रो, वाल्टेयर, रूसो, मॉन्टेस्क्यू। तो इसका उत्तर होगा रूसो, यानी सी लॉक करते हैं इसको हम, और आप इसको याद कीजिएगा। तो अब हम 22 नंबर क्वेश्चन लेते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। किसके कल्पनादर्श, कल्पनादर्श को यूटोपिया कहा जाता है वहाँ की भाषा में, में एक आदर्श समाज की कल्पना की गई है। तो हम यहाँ देखेंगे कि यूटोपिया का लेखक यानी कौन था। तो हम इसके लिए चार यानी डी, चौथा जो है आपका डी नंबर यही है फ्रेडरिक सारियू, और इसी ने जो है सो कल्पना किया था इस तरह का। फिर आपका तेईस नंबर क्वेश्चन है, यंग इटली की स्थापना किसने की? और पहले वीडियो में भी हम इसके बारे में बताए थे, यंग इटली और यंग यूरोप के बारे में। यह गुप्त संगठन था और राष्ट्रवादियों का एक मेंबर कहिए या बहुत बड़ा क्रांति कहिए वहाँ का, मेत्सिनी यही बनाया था। इसका नाम, पूरा नाम है ज्यूसेपे मेत्सिनी, इटली का रहने वाला था। और यंग इटली और यंग यूरोप दो गुप्त संगठन बनाया था इसलिए कि इटली का एकीकरण करना था। हालांकि अपने काम में बेचारा सफल नहीं हुआ, फिर भी इसके द्वारा जो काम किया गया बाद में आने वाले लोगों के लिए आ, एक आदर्श बना और बहुत अच्छा काम किया उन लोगों ने। फिर तो फिर अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं, चौबीस नंबर। चौबीस नंबर ज्यूसेपी मेत्सिनी। अब ब्रेक यहाँ पर ब्लैंक, ये ब्लैंक है, का क्रांति यानी कहाँ का क्रांतिकारी है पूछ रहे जगह का नाम। तो अभी बतलाए इटली का, तो ये हम इसको लॉक करते हैं, ये इटली। और इटली का जो है ज्यूसेपे मेत्सिनी क्रांति था, क्रांतिकारी था। और जैसा कि अभी बतलाए थे पिछले क्वेश्चन में कि उसने इटली को एकीकरण करने के लिए बहुत प्रयास किया था। यंग इटली यंग यूरोप दो ठो अंडरग्राउंड संगठन बने, लेकिन सफल नहीं हुआ था और पहले उसकी मृत्यु हो गई थी। फिर 25 नंबर क्वेश्चन हम लेते हैं, नेपोलियन। आप नाम सुने होंगे इसका।
नेपोलियन एक बहुत ही महान जो है सो शासक हुआ है यूरोप का, और इतना महत्वाकांक्षी था कि इसके बारे में क्या बताया जाए। यानी ये कहता था कि दुनिया में असंभव शब्द है ही नहीं, अगर इम्पॉसिबल वर्ड है तो कहीं डिक्शनरी में हटा दो उसको, इस तरह का बात ये कहता था। आप सोच सकते हैं ये कितना महत्वाकांक्षी था। तो है कि ये इटली पर आक्रमण कब किया था? कहा कि तो पूरा यूरोप को जीतने का सपना था इसका, पूरा यूरोप पर शासन करेंगे। तो यह घटना है सत्रह सौ संतानवे का। सत्रह सौ संतानवे में नेपोलियन जो है इटली पर आक्रमण किया था। अब सवाल है कि नेपोलियन बोनापार्ट किस देश का रहने वाला था? तो चलिए चार ऑप्शन है, इटली, जर्मनी, इंग्लैंड। तो ये था फ्रांस का। कहाँ का था? फ्रांस का था। नेपोलियन जो है फ्रांस का रहने वाला था, तानाशाह बन गया था बाद में। अब अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, मैत्सिनी का जन्म कब हुआ था? मैत्सिनी वही ज्यूसेपे मैत्सिनी। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपको, अठारह सौ पाँच, अठारह सौ सात, अठारह सौ छः, अठारह सौ आठ। हम यहाँ बी को लॉक करेंगे, ये इसका सही उत्तर है और आप इसको याद कर लेंगे कि मैत्सिनी, जिसका पूरा नाम था ज्यूसेपे मैत्सिनी, और इटली का एक क्रांतिकारी था और इसका जन्म जो है अठारह सौ सात में हुआ था, याद कीजिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तीन अब अंतिम क्वेश्चन है आज के। आ, यूनानी स्वतंत्रता युद्ध कब शुरू हुआ? यूनान आप जानते हैं यूरोप का एक देश है और ये भी जो है तो सो ऑटोमन साम्राज्य का यंग हो गया था। ऑटोमन साम्राज्य उसको अपने साम्राज्य में मिला लिया था। तो सवाल है कि उसको आज़ादी के लिए युद्ध कब शुरू हुआ? तो इसके लिए हम आ, उत्तर के लिए एक को लॉक करते हैं, नहीं अठारह सौ इक्कीस में संघर्ष वहाँ शुरू हो गया था कि यूनान को आज़ाद कराना है। अब अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर की यूनान की संधि के द्वारा स्वतंत्र राष्ट्र बना, यानी ये संधि कब हुई थी? आ, चार ऑप्शन है, अठारह सौ इक्कीस है, अठारह सौ बाईस है, अठारह सौ अट्ठाईस, अठारह सौ बत्तीस। तो हम यहाँ जो सही उत्तर का चुनाव कर रहे हैं वो है डी नंबर, यानी अठारह सौ बत्तीस में आ, जो है स्वतंत्र राष्ट्र बना था ये। अब अगला क्वेश्चन ठीक इसी से रिलेटेड है, यूनान किस संधि के द्वारा एक स्वतंत्र राष्ट्र बना? तो इसके लिए चार संधि का नाम दिया हुआ है, लेकिन जो वास्तव में सही उत्तर है वो है कुस्तुनतुनिया की संधि। और इसी कुस्त या कुस्तुनतुनिया जो है यूनान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है और यहीं पर जो है अठारह सौ बत्तीस में समझौता हुआ और उसके तहत यूनान को जो है तो तुर्की साम्राज्य, जिसको ऑटोमन साम्राज्य भी कहते हैं, उससे मुक्ति मिली और यूनान आज़ाद हो गया। तो आज हमारे पास तीस क्वेश्चन थे और आप लोगों ने बड़ी ध्यान से देखा होगा, इसको सुना होगा, समझा होगा, याद भी कीजिएगा आप। और ये केवल आपके टेंथ क्लास के लिए नहीं है, ये आपको लाइफ में जब भी कोई कंपटीशन की तैयारी करेंगे तो आप इसको भूलेंगे नहीं, आप ज़रूर याद रखेंगे, क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इस चैप्टर के, जिसको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में हम आपको प्रस्तुत किए। आप लोगों ने आ, इस वीडियो को देखा होगा, इसके लिए हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और अब आपसे हम विदा लेना चाहते हैं। आप सबों को हमारे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।